Welcome to my channel Complexpoint. और आज की इस वीडियो में हम लोग सर्कल का Circumference को प्रूव करने सीखेंगे। जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि Circumference जो होता है वो 2 पाई आर होता है, लेकिन ये 2 पाई आर कैसे होता है इसी का प्रूफ आज की इस वीडियो में हम लोग देखेंगे। वीडियो के अंत तक बने रहना ताकि आपको इसके रिलेटेड जो भी कॉन्सेप्ट है समझ में आ जाए, और अगर आपको समझ में आ जाए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो चलिए ज़्यादा देर ना करते हुए इसको कॉन्सेप्ट को समझते हैं। तो सबसे पहले हम ये जानेंगे कि आपको पता होगा पाई का जो वैल्यू होता है वो 22/7 होता है। पाई का वैल्यू कितना होता है? 22/7। और मैं अगर आपसे पूछूं कि पाई जो होता है वो रैशनल नंबर है या इरेशनल नंबर है, तो आपको जानना होगा कि ये पाई का जो पाई जो है वो इरेशनल नंबर होता है। ठीक है, यहाँ पे आर क्या होता है? आर जो है आपका रेडियस कहलाता है। ठीक है, अब हम लोग इसमें ये देख लेते हैं कि इस चीज़ को अगर आप डिवाइड करोगे तो 22/7 को, तो ये 3.14 के बराबर ही होता है। तो आप पाई का वैल्यू 22/7 भी समझ सकते हो और 3.14 भी। जैसा कि आपने रेक्टेंगल में देखा होगा, रेक्टेंगल का पेरीमीटर होता है, लेकिन सर्कल जो होता है, मान लिया जाए हम यहाँ एक सर्कल ड्रॉ करते हैं, तो ये जो सर्कल आपको दिख रहा है इसका जो बाउंड्री है उसको आप कैसे मेजर करोगे? तो इसको हम लोग सर्कल को जो पेरीमीटर होता है उसको Circumference कहा जाता है। तो आज यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, तो यहाँ से आपका एक डाउट क्लियर हो गया होगा कि Circumference को ही पेरीमीटर कहते हैं। बस सर्कल में है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं? Circumference. अब हम लोग ये देखेंगे कि ये 2 पाई आर कैसे होता है। ये तो था आपका बेसिक कॉन्सेप्ट। तो इसको प्रूव करने के लिए मैं आपको एक सबसे पहले हम एग्जांपल लेते हैं। सबसे पहला मान लेते हैं कि हमारा जो रेडियस है वो हमने 4 सेंटीमीटर का लिया। ठीक है, रेडियस कितना लिया? 4 सेंटीमीटर का लिया। तो आप उसको ड्रॉ करना, 4 सेंटीमीटर इतना हुआ। ठीक है, तो इसके अराउंड जो भी इसका Circumference बनेगा, जो भी सर्कल बनेगा, मान लेते हैं कुछ इस प्रकार का बनता है। ठीक है, फिगर थोड़ा गड़बड़ है मगर एडजस्ट करना। ओके, तो ये जो है आपका फोर सेंटीमीटर का है। तो जब आप इसका एरिया निकालोगे, सॉरी, जब आप इसका Circumference निकालोगे तो इस सर्कल का जो Circumference होगा वो कितना होगा? Circumference जो होगा वो 25.1 के इक्वल होगा, ठीक है। और अगर हम डायमीटर की बात करें तो डायमीटर जो है क्या होता है, ये तो आपका रेडियस का लाया, इसको और यहाँ से यहाँ अगर हम जोड़ दें तो ये पूरा आपका क्या कहलाएगा, आपका डायमीटर कहलाएगा। तो यहाँ से आपका डायमीटर आ जाएगा कितना है, R plus R means two R means two multiply by four, कितना आ जाएगा एट सेंटीमीटर। तो यहाँ से आपको क्या समझ में आया कि Circumference जो है, अगर हम रेडियस फोर सेंटीमीटर लेते हैं तो उसका Circumference 25.1 आता है सेंटीमीटर में, और डायमीटर लेते हैं तो वो एट सेंटीमीटर है। तो इसमें तो हम इसको कैसे नापेंगे, ये जो सर्कल का जो Circumference है इसको हम कैसे मेज़र करेंगे? तो इसको मेज़र करने के लिए हम क्या करते हैं, जैसे ये सर्कल है, सर्कल का जो भी आपका बाउंड्री दिख रहा है उसको हम क्या करते हैं, एक स्ट्रेट लाइन में इस टाइप से, इसको अगर मान लीजिए ये एक वायर होता है तो इसको हम आसानी से इस पॉइंट से किसी भी एक पॉइंट से यहाँ से यहाँ तक खोल के उसको कुछ इस प्रकार से फैला सकते हैं ना, और फिर आसानी से इसको मेज़र कर सकते हैं। तो इसको जब आप मेज़र करोगे तो इसका कितना मेज़रमेंट आया, 25.1 सेंटीमीटर, ठीक है। ये हमने क्या किया, ये आपका पहला था, तो ये आपका पहला एग्जाम्पल हो गया। अब हम एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं ताकि आपका जो भी इसमें डाउट होगा वो आपका और अच्छी तरह से क्लियर हो जाएगा। अब हम क्या करेंगे कि इसका एक और सर्कल लेंगे जिसका रेडियस कितना होगा, सिक्स सेंटीमीटर, ठीक है। कितना हो जाएगा रेडियस, सिक्स सेंटीमीटर। तो फिर से हम क्या कर रहे हैं, एक रेडियस लिए, मान लेते हैं ये सिक्स सेंटीमीटर का है, तो इसका भी एक सर्कल बनेगा कुछ इस प्रकार से, ठीक है। तो इस ये जो सर्कल बना इसका Circumference कितना होगा, तो जब आप मेजर करोगे तो इसका Circumference 37.68 के इक्वल हो जाएगा, 37.68 के इक्वल हो जाएगा। और रेडियस <clears throat> और रेडियस कितना हो जाएगा, रेडियस हो जाएगा two R, means two multiply by six, twelve centimetre के बराबर। अब आप ये बताओ कि मैं यहाँ Circumference और रेडियस के ही बारे में क्यों बात कर रहे हैं। तो देखो, जब भी आप Circumference को रेडियस से डिवाइड करोगे तो आपका एक वैल्यू आएगा। देखो इसमें हम करते हैं Circumference को रेडियस, सॉरी रेडियस नहीं, Circumference बाय डायमीटर करोगे तो आपका क्या आएगा, डिवाइड करके देख लेते हैं। 25.1 डिवाइडेड बाय 8। तो इसको जब आप डिवाइड करोगे ना तो इसका जो वैल्यू होगा अप्रॉक्सीमेटली इक्वल टू कितना होगा, 3.14। उसी टाइप से आपको क्या करना है, बस Circumference को डायमीटर से डिवाइड करना है और आपका जो भी वैल्यू निकलेगा वो आपका 3.14 के अप्रॉक्सीमेट होगा। तो ये तो हमारा पहला एग्जाम्पल था जिसमें हमने रेडियस 4 सेंटीमीटर का लिया था। अब एक और देख लेते हैं। देखो इसमें भी कितना है Circumference 37.68। तो देखो यहाँ पे Circumference कितना है 37.68 और डायमीटर कितना है, तो डायमीटर है आपका 12 सेंटीमीटर। अब आप देख लो निकाल के डिवाइड करोगे तो इसका भी वैल्यू अप्रॉक्सीमेट होगा 3.14 के वैल्यू। तो इसी टाइप से आप कितने भी सर्कल का Circumference निकाल लो और उसमें Circumference और डायमीटर निकाल लेना है आपको, और Circumference को डायमीटर से जैसे ही डिवाइड करोगे सारे के सारा का वैल्यू 3.14 के बराबर आएगा। और इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, पाई। इसी को हम क्या बोलते हैं, पाई। तो इसी से हमारा एक कॉन्सेप्ट निकला कि अगर हम Circumference और डायमीटर को डिवाइड करते हैं तो वो अप्रॉक्सीमेटली इक्वल टू होगा पाई के। तो यहाँ से अगर आप चाहो तो Circumference का जो वैल्यू होगा, देखो क्या निकलता है, Circumference equal to pi D, और डायमीटर आप जानते हो टू आर के इक्वल होता है। तो इस चीज़ को हम ऐसे भी लिख सकते हैं pi multiply by two R, और यहाँ से आपका Circumference का जो वैल्यू है टू पाई आर के इक्वल निकल गया। तो आज तक आपने ये देखा होगा कि Circumference का जो Circumference ऑफ सर्किल क्या होता है, टू पाई आर के बराबर है। आज हमने क्या किया, इस चीज को सीख लिया कि ये कैसे टू पाई आर के बराबर है। I wish कि आपको ये वीडियो नॉलेजेबल लगा हो, और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना और मुझे भी मोटिवेट करना ताकि मैं इस टाइप्स के और वीडियोस बना सकूं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ अच्छे कॉन्सेप्ट के साथ। Thank you.